हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने Indus Valley Civilization की एक इंपॉर्टेंट साइट हड़प्पा को कवर किया था और आज की वीडियो में हम Indus Valley Civilization की एक और साइट Mohenjo Daro को कवर करेंगे। Mohenjo Daro की लोकेशन आज के पाकिस्तान के सिंध में है। एक्चुअली होता क्या है कि अगर कोई भी आर्कियोलॉजिकल साइट जो प्लेन्स में है, जहाँ पर रहने वाले लोगों ने मड और ब्रिक के हाउसेस बनाए हों और अब उस साइट के ख़त्म हो जाने के बाद भी वहाँ आसपास लंबे समय तक लोग रह रहे हों, तो ऐसे में आर्कियोलॉजिकल साइट एक माउंड में तब्दील हो जाती है। ये माउंड्स कोई 10-20 साल में नहीं बनते, बल्कि हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं इस तरह के माउंड्स बनने में। बेसिकली रीबिल्डिंग ऑफ स्ट्रक्चर्स, कूड़ा करकट, विंड ब्लोन सैंड और सेडिमेंट्स की लेयर्स के लेयर एक दूसरे के ऊपर जमते हुए एक आर्कियोलॉजिकल साइट माउंड में तब्दील हो जाती है। और यही हुआ Mohenjo Daro के साथ भी। ये भी एक माउंड में तब्दील हो चुका है और इसके आसपास रहने वाले लोगों को यहाँ से ह्यूमन स्केलेटन्स मिलते रहते थे। और क्योंकि ये एरिया सिंध में है तो यहाँ के सिंधी लोगों ने इस जगह का नाम अपनी भाषा सिंधी में Mohenjo Daro रख दिया, जिसका मतलब होता है mound of the dead. Mohenjodaro वो सेकंड साइट थी जो Indus Valley Civilization में डिस्कवर की गई और इसे डिस्कवर किया था आर डी बनर्जी ने, जिन्हें राखलदास बंदोपाध्याय भी कहा जाता है, और इन्होंने इस साइट को ईयर 1922 में डिस्कवर किया था। ये साइट रिवर इंडस के किनारे है और ये Indus Valley Civilization की लार्जेस्ट साइट है। चलिए Mohenjo Daro की टाउन प्लानिंग को देखते हैं। एक्चुअली बाकी Indus Valley Civilization की ही तरह यहाँ पर भी वेस्ट में सिटेडल है जो कि काफ़ी हाइट पर है। इस सिटेडल में है एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग्स और ईस्ट में है लोअर सिटी या कहें लोअर टाउन। यहाँ पर आम लोग रहा करते होंगे। ये तो हो गया साइड व्यू, बट अगर आप इस सिटेडल को ऊपर से देखें तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। चलिए सिटेडल को और क्लोजली देखते हैं। हिस्टोरियंस को यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट प्लेस जो लगी वो है ग्रेट बाथ। ये बेसिकली एक वाटर टैंक है, एक स्विमिंग पूल की ही तरह, और इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है, जिसकी लेंथ है 11.88 मीटर्स और विड्थ है 7.01 मीटर्स, यानी ये एरिया लगभग 900 स्क्वायर फीट्स के आसपास है और इसकी डेप्थ है 2.43 मीटर्स, जो कि अराउंड 8 फीट्स है। इसके दोनों एंड्स पर स्टेयर केसेस बने हुए हैं और इसकी फ्लोर बनी हुई है बर्न्ड ब्रिक्स से। इस ग्रेट बाथ की फ्लोर्स और वॉल्स को फाइनली फिटेड ब्रिक्स और जिप्सम मोर्टार से वाटर टाइट किया गया है और वाटर प्रूफिंग के लिए बिट्यूमिन का इस्तेमाल किया गया है। इसे वाटर प्रूफिंग का अर्लीस्ट एग्जाम्पल कहा जा सकता है। इस ग्रेट बाथ के पास आप देख सकते हैं कुछ चेंजिंग रूम्स भी हैं और इन्हीं चेंजिंग रूम्स के बीच में एक बड़ा कुआँ भी है जहाँ से पानी निकाल के इस ग्रेट बाथ को भरा जाता होगा। तो इस ग्रेट बाथ और इसकी ब्यूटीफुल ब्रिक वर्क को देखकर आप हड़प्पन इंजीनियरिंग का अनुमान लगा सकते हैं। हिस्टोरियंस मानते हैं कि इस ग्रेट बाथ का इस्तेमाल रिचुअल बेदिंग के लिए हुआ करता होगा।
तो सिटेडल के अंदर तो हमने अभी तक सिर्फ ग्रेट बाथ को ही देखा और समझा, बट इसके अलावा भी कई और इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स Mohenjo Daro के सिटेडल में मिली हैं। फॉर एग्जांपल ग्रेट ग्रैनरी, ये Mohenjo Daro की लार्जेस्ट बिल्डिंग है जिसकी लेंथ है 45.71 मीटर्स और विड्थ है 15.23 मीटर्स। ये सिटेडल के वेस्टर्न साइड पर है और ग्रेट बाथ के साउथ वेस्टर्न कॉर्नर पर। इनफैक्ट ये बिल्डिंग ग्रेट बाथ के काफ़ी पास है। माना जाता है कि ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर वुड का बना हुआ था। इसके अलावा यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट बिल्डिंग मिली है जो है मल्टी पिलर्ड असेंबली हॉल। ये सिटाडेल के सदर्न पार्ट में है और ये एक स्क्वायर शेप बिल्डिंग है जिसमें बहुत सारे पिलर्स हैं। इसका साइज़ 27 क्रॉस 27 मीटर्स है। तो ये थी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स जो सिटाडेल के अंदर थी। अब अगर हम बात करें लोअर सिटी की, तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जितने भी घर हैं वो एक grid system based systematic town planning के अनुसार अरेंज्ड हैं। कहने का मतलब घरों के सामने जो लेन्स या स्ट्रीट्स पास होती हैं ये सब एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर मिलती हैं। इसी को ग्रिड सिस्टम कहा जाता है। इसके अलावा सिटी के सेंटर में जो मार्केट है उस तक पहुँचने के लिए चारों डायरेक्शन से मेन स्ट्रीट का प्रोविज़न है और Mohenjo Daro में ये स्ट्रीट 9 मीटर्स वाइड है। तो ये तो बात हो गई Mohenjo Daro की टाउन प्लानिंग की। अब बात करते हैं Mohenjo Daro की सील्स की। पूरी Indus Valley Civilization में सबसे कॉमन सील्स हमने पढ़ी थी, ये है square shaped humpless bull seals और ये सील्स सबसे ज़्यादा Mohenjo Daro में ही मिली हैं। Mohenjo Daro की 60% सील्स यही हैं। इसके अलावा यहाँ पर पशुपति सील भी मिली है। इस सील में एक ह्यूमन फिगर है जो कि काफ़ी ज़्यादा रिजेंबल करते हैं महादेव पशुपति से, यानी प्रोटो शिवा से। इस सील में वो एक लो थ्रोन पर एक योगिक पोस्चर में बैठे हैं, पद्मासन टाइप की पोजीशन में। उनके सर पर ये जो थ्री हॉर्न हेडगियर है ये एक त्रिशूल टाइप का मुकुट है। उनके थ्रोन के नीचे दो हिरन है, राइट में एक राइनो और एक बफेलो है और लेफ्ट में एक टाइगर है और एक एलिफेंट है। ये पशुपति सील Mohenjo Daro में मिली है। Mohenjo Daro में पशुपति सील के अलावा थ्री सिलेंड्रिकल मेसोपोटामियन सील्स और मिली हैं। अब बात करते हैं Mohenjo Daro में मिली स्कल्पचर्स की, जिनमें सबसे फेमस है डांसिंग गर्ल। ये ब्रॉन्ज में कार्व की गई है और ये ज़्यादा बड़ी नहीं है, बस 10.8 सेंटीमीटर की है, यानी आपके हाथ की हथेली से भी छोटी है। अगर आप इसे क्लोजली ऑब्जर्व करेंगे तो आप देखेंगे कि इसके जो आर्म्स हैं वो कुछ ज़्यादा ही लंबे हैं। इनफैक्ट इसके जो पैर हैं वो भी कुछ ज़्यादा ही लंबे हैं। और हाँ, इसके पैरों के पंजे यानी फीट्स हैं ही नहीं। ये बहुत ही थिन है और इसने कुछ भी नहीं पहना है। ये एकदम नेकेड है, बस कुछ ऑर्नामेंट्स ही पहने हुई है, जैसे कि एक नेकलेस है, और आर्म्स में बैंगल्स हैं। दोनों आर्म्स में बैंगल्स इसने पहने हैं। राइट आर्म में सिर्फ चार बैंगल्स हैं और लेफ्ट आर्म में थोड़े ज़्यादा हैं। राइट हैंड प्लेस्ड है बैक ऑफ the hip पर और लेफ्ट हैंड प्लेस्ड है थाई पर। एक्चुअली इस ब्रॉन्ज स्टैचू को डांसिंग गर्ल का नाम जॉन मार्शल ने दिया था, जो कि डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। यहाँ पर हमें ये भी जानना चाहिए कि इस ब्रॉन्ज स्टैचू को Mohenjodaro में लॉस्ट वैक्स टेक्निक से बनाया गया था। इस टेक्निक में क्या होता है कि आपको जैसी भी स्टैचू चाहिए वैसी स्टैचू आपको सबसे पहले वैक्स में बनानी होती है। उसके बाद इस वैक्स स्टैचू के ऊपर बहुत सारी क्ले ऐड कर दी जाती है और क्ले के सूख जाने के बाद इसे हीट किया जाता है। हीट होने की वजह से जो वैक्स है वो मेल्ट होकर बाहर आ जाता है क्ले में किए गए छोटे-छोटे होल्स से। तो अब हम देख सकते हैं कि एक तरह का ये मोल्ड बन चुका है जिसमें मेल्टेड ब्रॉन्ज डाला जाता है। कुछ देर रखने के बाद ये ठंडा हो जाता है और क्ले को तोड़कर हटा दिया जाता है। तो इस तरह एक ब्रॉन्ज स्कल्पचर हमें मिल जाती है। और इसी तरह लॉस्ट वैक्स टेक्निक से बनाई गई थी डांसिंग गर्ल की ये स्टैचू। वैसे ये जो टेक्निक है ये आज भी कई जगह पर इंडिया में यूज़ होती है। तो डांसिंग गर्ल तो एक बहुत ही ज़्यादा फेमस स्टैचू है जो Mohenjodaro से मिली, बट इसके अलावा एक और फेमस स्टैचू Mohenjodaro से मिली है जिसका नाम है प्रीस्ट किंग। ये एक स्टोन स्कल्पचर है जो कि नीचे से थोड़ा सा टूटा होने के बावजूद काफ़ी बड़ा है। जो हिस्सा मिला है वो 17.5 सेंटीमीटर का है। ये स्टेटाइट से बना हुआ है जो कि एक सॉफ्ट स्टोन है। इस स्कल्पचर में जो इंसान है उसकी बियर्ड नाइसली ग्रूम्ड है और इसने एक पैटर्न रोब पहना हुआ है। इसके हेड के अराउंड एक फिलेट है जो कि एक साइन ऑफ रॉयल्टी है। इसके हैंड में आप एक आर्म बैंड भी देख सकते हैं। तो Mohenjodaro से ये जो दो फेमस स्कल्पचर मिले हैं, प्रीस्ट किंग और डांसिंग गर्ल, इनमें से जो डांसिंग गर्ल है इसे आप इंडिया के नेशनल म्यूजियम दिल्ली में देख सकते हैं। बट ये जो प्रीस्ट किंग स्कल्पचर है ये है पाकिस्तान के म्यूजियम में। एक्चुअली इस स्टैचू को भारत ने 1972 में शिमला एग्रीमेंट के तहत पाकिस्तान को दे दिया था। अब बात करते हैं Mohenjodaro के बरियल प्रैक्टिसेस की। Mohenjodaro में तीन तरह की बरियल प्रैक्टिसेस देखने को मिली हैं। पहली है कंप्लीट बरियल, जिसमें मरने के बाद इंसान को ज़मीन में दफना दिया जाता है। इसके अलावा फ्रैक्शनल बरियल भी देखने को मिला है, जिसमें डेड बॉडी को पहले चील कौवे और जानवरों के लिए छोड़ दिया जाता है और जब लास्ट में कुछ हड्डियां बच जाती हैं तो सिर्फ उन्हें ही ज़मीन में दफनाया जाता है। ये है फ्रैक्शनल बरियल। इसके अलावा Mohenjodaro में पोस्ट क्रिमेशन बरियल भी मिला है, जिसमें इंसान की बॉडी को पहले जला दिया जाता है और उसके बाद जो उसकी एशेज़ होती हैं उन्हें ही एक अर्न में भरकर ज़मीन में बरी कर दिया जाता है। तो ये थी जानकारी Mohenjodaro की। इस वीडियो का पीडीएफ आप Bookstawa की ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंडियन पॉलिटी और इंडियन हिस्ट्री को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you for watching and supporting Bookstawa.